Jai Hind Dosto, कैसे हैं आप सब? I am ex serviceman and I am a lawyer. Friends, being a retired army person cum lawyer, I am happy to assist you in a legal matter. Therefore you can approach me for a legal advice. और इसके लिए आप मुझे मेल ड्रॉप कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। अब मैं बात करूंगा आज के वीडियो सेगमेंट की, जिसमें मैं आपके लिए लेके आया हूं एक अवेयरनेस भरा पत्र। दोस्तों, ज़्यादातर पेंशनर ये जानना चाहते हैं कि जब 11 जुलाई को कोर्ट ओपन हुआ तब गवर्नमेंट की Time Extension Appeal का क्या हुआ। साथ ही दिग्गज ये भी जानना चाहते हैं कि Review Petition का क्या हुआ। तो दोस्तों, इन दोनों ही सवालों के जवाब में मेजर जनरल सतबीर सिंह साहब ने एक ट्वीट किया है और इस ट्वीट में दोनों सवालों का उन्होंने जवाब दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर राफा जी द्वारा एक सवाल किया गया है और सतवीर सिंह साहब द्वारा उसका जवाब दिया गया है। और राफा जी पूछना चाह रहे हैं, महोदय कृपया हमें कल की एचएससी सुनवाई यानी ऑनरेबल Supreme Court की सुनवाई के बारे में नवीनतम यानी ताज़ा जानकारी दें। क्या ऐसा हुआ था या क्या कुछ नया हुआ है आज के दिन? यानी ये जानना चाहते हैं कि 11 जुलाई को जब कोर्ट रीओपन हुआ तब क्या हुआ OROP के संबंध में नया, और क्या हुआ Time Extension Appeal का जो गवर्नमेंट ने लगाई थी वो एक्सेप्ट हुई या रिजेक्ट हुई, और Review Petition के बारे में क्या update है। तो जवाब में मेजर जनरल सतबीर सिंह साहब सेना मेडल ने जवाब दिया है और उन्होंने कहा it was not listed, simply कि यह अभी तक सूचीबद्ध नहीं किया गया है। समय के विस्तार के लिए सरकारी आवेदन और हमारे आरपी को सूचीबद्ध किया जाना है। यानी ये दोनों ही अपील स्टिल इन पेंडिंग हैं और अभी तक इनके ऊपर कोई ताज़ा latest update नहीं है। चलिए अब मैं आपको एक और update देता हूं डीए जुलाई 2022 के बारे में। आप सबको पता है कई यूट्यूबर्स ने डीए को जुलाई 2022 के लिए 5 से 6% बढ़ने के संकेत दिए हैं। इन पर मेरा मानना है कि लास्ट ईयर्स को यदि आप देखें तो 3% ही डीए की बढ़ोतरी हुई है और अब ज़्यादा से ज़्यादा 4% हो जाएगी, इससे ज़्यादा होना संभव नहीं है। ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि 50% डीए पहुंचने पर ऑटोमेटिक पे रिवीजन लागू हो जाएगा, जिससे लगभग 1.5 गुना तक पेंशन और पे बढ़ जाएगी, जो कि गवर्नमेंट अभी करना नहीं चाहती है। गवर्नमेंट चाहती है कि ये जो ऑटोमेटिक पे रिवीजन है ये 2024 में लागू होना चाहिए, यानी कि तब तक डीए 50% को क्रॉस नहीं करना चाहिए। कि मान के चलो इस बार 6% बढ़ गया तो आपका 40% हो गया, तो आपको जो डीए है वो जुलाई से 40% मिलेगा। और उसके बाद यही डीए दिसंबर में जाके 6% और बढ़ा तो 46% हो जाएगा, और फिर दोबारा से यदि 6% बढ़ा तो जुलाई 2023 में ये 50% हो जाएगा, और 2024 में होने हैं चुनाव, तो ये वहाँ तक 50 प्रतिशत उससे पहले हो गया और रिवीजन ऑटोमेटिक पहले ही लागू हो गया, तो तो जो वोटर्स हैं उनको गवर्नमेंट किस तरह लुभाएगी, खासकर जो एक्स सर्विसमैन वोटर्स हैं उनको कैसे लुभाएगी गवर्नमेंट। तो कुल मिला के आपको ये समझना चाहिए दोस्तों कि गवर्नमेंट इस ऑटोमेटिक पे रिवीजन को लाना तो चाहती है, लेकिन जुलाई 2024 से पहले नहीं लाना चाहती, बल्कि गवर्नमेंट इस ऑटोमेटिक पे रिवीजन को इलेक्शन के समय वोट बैंक राजनीति के लिए यूज़ करना चाहती है। तो ये थे वो दो इंपॉर्टेंट अपडेट जो आपको जानने चाहिए थे। That's all from this video. Jai Hind for the next.